दोस्तो इस विस्की को 2012 में बॉटल किया गया था और अब 2022 हो गया है दस साल हो गये इसको बॉटल की हुए तो क्या मेरी विस्की बिल्कुल एक्सपायर हो चुकी है कई क्वेस्टन उससे लोग पुछते हैं कि सर हमारे पास पुरानी बॉटल पढ़ी है क्या वो एक्सपायर ऐसे खतम होने वाली है या फिर आदी से ज़ादा आप पी चुके हो तो मैं सुझेस्ट करूँगा कि आप इसको जल्दी से जल्दी फिनिश कर दो अगर नहीं करना है तो आप इसको छोटे कंटेनर में शिफ्ट कर सकते हो क्योंकि जैसे ही हमारी बॉटल ओपन होती है हवा के साथ औक्सिजन के साथ इसका कॉंटेक्ट हो जाता है और विस्की के टेस्ट में चेंज होना स्टार्ट हो जाता है दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे अगर इन्फोर्मेशन अच्छी लगे तो प्लीज अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए